बात दो राज्यों जम्मू कश्मीर और haryana में विधानसभा चुनाव की। प्रधानमंत्री आज चुनावी अभियान का आगाज करने जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर के डोडा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहली रैली है। दोपहर 12 बजे प्रधानमंत्री यहां जनसभा करेंगे। जम्मू कश्मीर में तीन चरणों में चुनाव है। पहला चरण 18 सितंबर को है और दोपहर बाद प्रधानमंत्री haryana का भी रुख करेंगे। कुरुक्षेत्र रैली के लिए haryana में चुनावी हुंकार भरेंगे पीएम। तो आज जम्मू कश्मीर में भी यानी घाटी में भी रहेंगे और haryana में भी रहेंगे। दोनों ही जगह विधानसभा चुनाव है।
प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी डोडा में आ रहे हैं और बहुत सारे दर्शकों को इस बात की जानकारी नहीं रही होगी कि लगभग 50 बरस के बाद 50 बरस के बाद देश का कोई प्रधानमंत्री यहाँ आ रहे हैं। इससे पिछली बार 70 के दशक में श्रीमती गांधी आई थी और उसके बाद इस क्षेत्र को कोई बहुत अधिक जितनी भी सरकारें रहीं, कांग्रेस की सरकारें रहीं, मिली जुली सरकारें रहीं, कहीं इसको प्राथमिकता नहीं दी गई। गत 11 वर्षों में इस क्षेत्र की काया पलट हो गई।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डोडा में आज रैली है, उस पर और ज्यादा जानकारी हासिल करते हैं। रुख करते हैं जम्मू कश्मीर का। सुनील जी भट्ट हमारे साथ हमारे संवाददाता जुड़ चुके हैं। सुनील, पीएम की आज रैली है, किस तरह से तैयारी है और क्या उत्साह है कार्यकर्ताओं समेत आम जनमानस में, ये पूरी डिटेल बताइएगा, क्योंकि प्रधानमंत्री की मौजूदगी अपने आप में बहुत कुछ बदल देती है और सब कुछ कहीं ना कहीं समीकरण को बदलने की ताकत रखती है और यह देश जानता है।
जी बिल्कुल आशुतोष, भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े स्टार प्रचारक भारतीय जनता पार्टी।
जी सुनील, आपकी आवाज आ रही है, आप अपनी बात रखिए।
हाँ आशुतोष, इसमें एको आ रहा है।
हाँ।
आशुतोष, भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े स्टार प्रचारक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जम्मू संभाग के डोडा जिले में पहुंच रहे हैं। यहां पर ये एक बहुत बड़ी जनसभा को संबोधित करने जा रहे हैं। पहले चरण का मतदान 18 सितंबर को होना है, जिसमें जम्मू संभाग की 8 सीटें हैं। और ये जो डोडा जिला है, ये यहाँ पर अगर हम देखें तो भारतीय जनता पार्टी कोशिश कर रही है कि यहाँ इस पूरे क्षेत्र में, चाहे डोडा हो, किश्तवाड़ हो, रामबन हो, यहाँ पर अधिक से अधिक सीटें जीतने में वो सफलता प्राप्त करे। और बीजेपी ये आस लगाए बैठी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने से उनके जो प्रचार है उसको एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा और प्रधानमंत्री की उपस्थिति से कहीं ना कहीं बीजेपी को लगता है कि अगर कुछ कहीं कमी पेशी है वो दूर हो जाएगी। अगर हम देखें तो 18 सितंबर को पहले चरण का मतदान होना है, जिसमें 24 विधानसभा सीटों पर पोलिंग होगी, जिसमें 8 जम्मू संभाग की है। रामबन जिले में वोटिंग होनी है जम्मू संभाग के, डोडा जिले में और किश्तवाड़ जिले में, ये तीनों जिलों में वोटिंग होनी है। 18 सितंबर को पहले चरण का मतदान होना है और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहली चुनावी रैली होगी जम्मू कश्मीर में इन विधानसभा चुनावों के लिए। तो साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी ये कोशिश कर रही है कि यहाँ जम्मू संभाग से अधिक से अधिक सीटें जीतने में वो सफलता प्राप्त करे। फिलहाल अगर हम देखें तो सुरक्षा की दृष्टि से भी ये काफी संवेदनशील दौरा है, इसलिए सुरक्षा के चाक चौबंद प्रबंध किए गए हैं।
ठीक है सुनील,
दो एनकाउंटर इस समय जम्मू कश्मीर में चल रहे हैं, एक किश्तवाड़ जिले में और एक बारामूला जिले में। और पूरे जम्मू कश्मीर में हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है, क्योंकि ऐसी रिपोर्टें आ रही हैं कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं ये जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया जम्मू कश्मीर में हो रही है इससे बौखलाया हुआ है और पाकिस्तान यहां पर शांति को भंग कर सकता है, इसलिए हाई अलर्ट है और सुरक्षा बल जो है पूरे मुस्तैद है, चौकसी बढ़ा दी गई है।
ठीक है
आशुतोष।
सुनील, नजर बनाकर रखिएगा। बहरहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस खबर पर जानकारी पहुंचाने।